आप देखते होंगे कि आप ही क्लास में आप ही का फ्रेंड कोई ऐसा है जिसको कोई सब चीज़ जब वो याद करता है उसको लंबे समय तक याद रहता है। जी हाँ दोस्तों, बहुत स्टूडेंट ऐसा होता है जो कोई चीज़ जब एक बार याद कर लेता है तो उसको बहुत समय तक याद रहता है। वहीं अगर आप देखो तो आपको वो चीज़ याद नहीं रहता है। तो क्या रीज़न है कि क्या हम क्यों हम लोग को याद नहीं रहता है कोई चीज़ जब हम लोग याद करते हैं या लर्न करते हैं तो लंबे समय तक याद क्यों नहीं रहता है, या याद रखने का बेस्ट तरीका क्या है, या क्या मतलब ऐसा क्या करें जो कोई चीज़ हम जो एक बार पढ़ लें या एक बार याद कर लें तो लंबे समय तक याद कर याद रह जाए। तो आज हम लोग बात करेंगे इसी टॉपिक को लेकर कि हम लोग कोई भी चीज़ एक बार पढ़ते हैं या एक बार याद करते हैं तो उसको लंबे समय तक कैसे याद रखें। मैं हूं Andleeb Shadani और मैं यही स्ट्रेटजी अपना के अपना वन डिजिट रैंक सिक्योर किया हूं अपना एग्जाम में, और वही चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि आप भी इस तरह अगर स्ट्रेटजी अपनाते हो या इस तरह का पढ़ाई करते हो इस, जिस तरह का मैं आज बताने वाला हूं, तो आपका मैं गारंटी कहता हूं कि आपको भी लंबे समय तक याद रहेगा। यानी जो भी आप याद करोगे, आपको जब उसको रिमाइंड करोगे तो आपको रिमाइंडिंग करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगा और कम एफर्ट में आप उस चीज़ को दोबारा रिमाइंड कर पाओगे और आपको लंबे समय तक याद रहेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कोई भी चीज़ को लंबे समय तक याद रखने के लिए उसके लिए सबसे बेस्ट सबसे बेस्ट और मेन जो टेक्निक है वो है रैपिड रिवीजन। रैपिड रिवीजन का मतलब ये है कि आप कोई भी चीज़ अगर एक बार याद कर लेते हो तो ये फिक्स है कि आपको वो परमानेंटली याद नहीं रहेगा। जी हाँ दोस्तों, ये मानव का एक तरह का मतलब कह सकते हो नेचर है, ये साइंटिफिक रीज़न है जो भी है कि कुछ चीज़ जब आदमी एक बार पढ़ ले तो अब कुछ समय के बाद अपने आप रिसेट हो जाता है, नहीं वहाँ से माइंड से डिलीट हो जाता है। ये चीज़ हालांकि कहीं ना कहीं अच्छा है क्योंकि अगर आदमी के माइंड से जो चीज़ हम पढ़ते हैं, याद रखते हैं या देखते हैं उसको नहीं भूलें तो कितना चीज़ हम लोग दिन भर में देखते हैं या बोलते हैं, याद रख रखते हैं, तो इतना चीज़ अगर हम दिमाग से अगर मेरा डिलीट ना हो तो कितना चीज़ माइंड में बढ़ जाएगा। तो इसलिए जो है ना कुछ चीज़ को भुला भुला देना या फिर डिलीट हो जाना या फिर मतलब पुराने चीज़ों को भूल जाना ही हम लोग के लिए बेहतर है। लेकिन हाँ, कोई चीज़ हमारे लिए कोई बेनिफिट है, यानी हम लोग पढ़ाई से रिलेटेड बात करें, कोई चीज़ हम लोग याद करते हैं, लर्न करते हैं, कोई चार्ट को पढ़ते हैं या कोई टॉपिक को पढ़ते हैं तो उसको हम लोग को याद रखना पड़ता है क्योंकि ये हम लोग के लिए ज़रूरी है। तो उसके लिए हम लोग क्या करना पड़ता है, उसके लिए हम लोग को करना पड़ता है रैपिड रिवीजन। हम लोग को यानी मल्टीपल फेज़ में रिवीजन करना पड़ता है। तो कोई भी चीज़ को याद करने के लिए हम लोग को रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप रिवीजन नहीं करोगे तो ये आपको भूलना तय है, चाहे कितने भी जीनियस स्टूडेंट हो, कितने भी टॉपर स्टूडेंट हो। कि मैंने बहुत सारे स्टूडेंट से मिला और बहुत सारे स्टूडेंट को अब तक देखा है और ख़ुद पे भी ये चीज़ हमने लागू किया है कि स्टूडेंट अगर एक बार पढ़ ले तो उसको हमेशा के लिए याद नहीं रह सकता, चाहे कितनों भी वो फारू स्टूडेंट क्यों ना हो। तो हाँ, स्टूडेंट अगर याद कैसे रहता है या एग्ज़ाम में जो टॉप करता है तो वो किस तरह होता है, क्योंकि जो चीज़ आप साल की शुरुआत में पढ़ते हो, एग्ज़ाम तो लास्ट साल के एंड में होता है, तो इतना दिन तक याद कैसे रहता है। तो ऐसा नहीं कि जो शुरू में पढ़ लिया तो लास्ट में अपने आप याद आ जाएगा, नहीं, उसको कई बार बीच में रिवीजन किया जाता है। तो एक तरीका है कि आपको रिवीजन करना पड़ेगा। रिवीजन कैसे करना है तो वो अपने आप एक स्ट्रेटजी बनाओ, चाहे तो आप वीकली करो, चाहे तो आप पंद्रह दिन पे करो या फिर मंथली करो, जैसे भी करो, लेकिन आपको रिवीजन करना पड़ेगा। मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट रिवीजन का तरीका है कि आप वीकली करो। जो चैप्टर को आप पढ़ते हो, आज जिस डे पे पढ़ो, जैसे मंडे को चैप्टर को हम पढ़े या कोई चीज़ को याद करें तो नेक्स्ट मंडे को कम से कम पाँच से दस मिनट देकर उसको एक बार ज़रूर रिवीजन करना है। जो चैप्टर आप एक घंटा लगाते हो पढ़ने पढ़ने में, याद करने में, उसको पाँच से सात मिनट दे के आप रैपिड रिवीजन के रूप में कर सकते हो। तो ये रिवीजन बहुत ज़रूरी है आपको कोई भी सामान को या कोई भी पढ़े हुए चीज़ को लंबे समय तक याद रखने के लिए। अगले टॉपिक की तरफ बात करते हैं तो अगला टॉपिक है हम लोग का है विजुअलाइजेशन। कोई भी चीज़ को हम लोग याद रखते हैं, सपोज आपको एग्जांपल हम बताएँ कि कोई आप मूवी देखते हो या कोई डिस्प्ले वाला चीज़ देखते हो जिसमें विजुअलाइजेशन वाला बात हो, यानी ऐसा कम्युनिकेशन उसे आपको देख के वो चीज़ समझ में आए तो वो चीज़ आपको लंबे समय तक याद रहता है। आप कोई भी मूवी आज से पाँच साल पहले भी देखे होगे और वो मूवी आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लगा होगा और बढ़िया से आप देखे हो, वो मूवी का किसी भी क्लिप से आप कोई भी क्वेश्चन पूछ दे तो आप फ़ौरन बता दोगे कि हाँ उसके बाद ये हुआ था, उसके बाद ये हुआ था। और वहीं पे पाँच साल पहले कोई टॉपिक आपको अगर पढ़ाया गया, उससे अगर पूरा मतलब कुछ भी पढ़ाया गया, उससे कुछ भी पूछा जाए तो आप शायद कि नहीं बता पाओगे। रीज़न ये है कि हम लोग का माइंड जो है विजुअलाइजेशन चीज़ को जल्दी कैच कर लेता है और ज़्यादा समय तक उसको अपने अंदर स्टोर करके रखता है। तो हम लोग को चाहिए कि हम लोग जो पढ़ाई करें उसको विजुअलाइज जो पॉसिबल है, ऐसा नहीं है कि हर चीज़ को हम लोग विजुअलाइज करें, ऐसा नहीं हो सकता है। जी हाँ मेरे भाई, ऐसा हर एक टॉपिक पे आप विजुअलाइज नहीं कर सकते हो, लेकिन हाँ मैक्सिमम टॉपिक पे आप विजुअलाइज कर सकते हो, अपने आप को विजुअलाइजेशन बना सकते हो, एक मतलब एक तरह का मूवी टाइप का अंदर में बना सकते हो, अपने माइंड में सोच सकते हो इसके बाद क्या था, इसके बाद क्या था, ऐसा कुछ अपने आप में एक चार्ट बनाओ और चार्ट को माइंड में विजुअलाइज करोगे तो लंबे समय तक याद रहेगा। तो यही एक तरीका है कि विजुअलाइजेशन करके भी कोई चीज़ को आप लंबे समय तक याद रख सकते हो। यानी पहला तो था तुम्हारा कि रैपिड रिवीजन, जो रटने वाला चीज़ है उसको रिवीजन करना पड़ेगा, और दूसरा चीज़ तुम्हारा है कि विजुअलाइजेशन, विजुअलाइजेशन होना बहुत ज़रूरी है लंबे समय तक याद रखना चाहते हो अगर तो। अगला स्ट्रेटेजी की बात करेंगे किसी चीज़ को लंबे समय तक याद रखने की या उसको रिमाइंड करने का तरीका क्या है, तो अगला चीज़ हम लोग उस चीज़ को अगर फॉलो करना है तो वो है एक्सप्लेन योर सेल्फ, यानी अपने आप को एक्सप्लेन करना पड़ेगा। उसके तीन तरीके हैं, चाहे तो आप क्या करो उसको लिखो, जो चीज़ आप पढ़ते हो खुद से लिखने की कोशिश करो, जो चीज़ एक बार पढ़ लिया उसका बुक बंद कर दो, उसको अपने से कॉपी उठाओ और लिखना शुरू करो। कुछ भी माइंड में आता है उसके बारे में लिखो। ये चीज़ करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, कोई चीज़ को लंबा समय तक याद रखना है तो। तो एक्सप्लेन योर सेल्फ, आपको ये चीज़ करना है कि अपने आप को एक्सप्लेन करना है, चाहे तो आप लिख के करो, चाहे तो आप दूसरे को बताए करो, कोई क्लासमेट हो या जूनियर हो उसके सामने आप अपना चीज़ को एक्सप्लेन करो जो आप पढ़े हो, या फिर जूनियर हो तो आप उसको पढ़ाने की कोशिश करो। ज्ञान ऐसा चीज़ है जिसको आप बांटते हो तो घटता नहीं है, ये बढ़ता है। तो हम लोग को चाहिए कि हम लोग से जो जूनियर है उसको अपना चीज़ जो हम जो पढ़े हैं तो वो चीज़ अपने आप अपना चीज़ जो पढ़े हो उसको बताने की कोशिश करो, ताकि उसको जो बताओगे तो तुम्हारा घटेगा नहीं और उस पर चार चाँद लग जाएगा नहीं, बहुत ज़्यादा उसमें क्लियरिटी आ जाएगा।
ए पी जे अब्दुल कलाम का भी एक में एक थॉट है कि आप अगर कुछ पढ़े हो और दूसरे को नहीं एक्सप्लेन कर पाते हो, इसका मतलब ये है कि आप ठीक से उस चीज़ के बारे में समझे नहीं हो। यानी आप जो चीज़ पढ़े हो, जो याद की हो, उसको अगर ठीक ठाक दूसरे को समझा देते हो, इसका मतलब ये है कि आप ठीक ठाक उसको पढ़े हो और आपको समझ में आ गया। तो आप कोशिश करो कि अपने जूनियर को पढ़ाओ, यानी अपने जूनियर को उस टॉपिक के बारे में बताओ, या अपने ही क्लासमेट में किसी को किसी को मतलब किसी के पास भी, चाहे जूनियर हो या सीनियर हो या जो भी हो, उसके सामने वो चीज़ अपना एक्सप्लेन करो। या कोई नहीं है, मानते हैं किसी के पास फ्रेंड नहीं है, किसी के पास जूनियर नहीं है पढ़ाने को, तो वो क्या करो, मिरर के सामने या अपने से कहीं भी अपने आप में बोलने या कोशिश करो, समझाने का कोशिश करो दूसरों को, अपना बात को दूसरे के ऐसा लगेगा सामने में कोई है और अपना जो टॉपिक पढ़े उस टॉपिक को उसको हम समझा रहे हैं, उसको हम पढ़ा रहे हैं। तो एक्सप्लेन करना बहुत ज़रूरी है, चाहे तो लिख के करो, चाहे तुम मिरर के सामने करो, चाहे अकेले में करो, या जूनियर को पढ़ा दो, जैसे भी हो, मतलब अपने अंदर की जो आवाज़ जो तुम पढ़े हो उसको अंदर नहीं रखना, उसको बाहर एक्सप्लेन करना है। ये बहुत ज़रूरी है कोई चीज़ को लंबे समय तक रिमाइंड या याद रखने के लिए। अगला बात करें राइटिंग प्रैक्टिस। कोई भी क्वेश्चन को पढ़ते हो उसको राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत है। कोई चीज़ को आप पढ़ते हो पाँच बार पढ़ो और एक बार आप लिख लेते हो तो पाँच बार से कहीं ज़्यादा अच्छा है कि आप उसको लिख लो, है ना। बार बार रिवीजन करने से बेहतर है कि दो बार तीन बार रिवीजन करो, उसके बाद उसको लिखने की कोशिश करो खुद से। जहाँ फंसो तो वहाँ फ़ौरन जाके कॉपी या नोट उठाओ, वहाँ देख लो, देखने के बाद फिर आके अपना रिवीजन फेस में आ जाओ, मतलब लिखने का फेस में आ जाओ। तो ये सब तरीका है। बार बार बुक पढ़ने से, बार बार मतलब एक ही चीज़ को रटने से याद नहीं रहता लंबे समय तक। कुछ बेसिक चीज़ को ध्यान रखते हुए अपना पढ़ा हुआ चीज़ को लंबे समय तक आप याद रख सकते हो। तो ये सब बेसिक चीज़ तो आप अगर माइंड में रखते हो, ऐसे आपको माइंड में रखते हुए आप पढ़ाई करते हो, यानी एक मतलब एक जो इंसान का पढ़ने का तरीका है उस चीज़ को आप अप्लाई करके पढ़ते हो तो आपको लंबे समय तक याद रहेगा। क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट उस चीज़ के बारे में पता ही नहीं रहता है कि हम कैसे पढ़ाई करें कि हमको लंबे समय तक याद रहे। तो आई होप कि आपको वीडियो समझ में आया होगा, थोड़ा ये पसंद आया, मोटिवेशन लगा होगा, या मतलब आपको लगा होगा नहीं ये बहुत बेनिफिशियल है, तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना, कुछ चैनल में लगातार इस तरह का वीडियो आते रहते हैं। और मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।